चेकिंग पॉइंट में एक स्कूटी सवार युवक से 10 किलो गांजा जब्त किया गया आरोपी स्कूटी में लाल रंग की अटैची लेकर गिधोरी के शिवरी नरायन आ रहा था शिवरी नरायन से बिलासपूर होते हुए अनूप पूर जाने वाला था शिवरी नरायन पुलिस ने सबरी सेतु पर बैरियर लगाया हुआ था इस दोरान बैरियर में इस युवक से चेकिंग की गई इस दोरान युवक के रखे अटैची में 10 किलो गांजा बरामत किया गया आपको बता दे कि शिवरी नरायन सहीत जीले में 7 दिन कल सक्त लोगडाउन लगा हुआ है सभी जीले के बॉर्डर पर चेक पॉइंट बनाया गया है इस दोरान एक स्कूटी सवार को रोका गया तलाशी लेने पर उसके पास से 10 किलो गांजा जब्त किया गया बताया जा र एक मोदे एवमेजडोपी मोदे के निरेशानुसार महनदी शिवरी नरायन पुल पर चेकिंग पॉइंट लगा हुआ था जहां आज चेकिंग के दवरान एक व्यक्ती स्कूटी जिसका नंबर और 17, 1832 है इसमें सवार होकर और पैरदान के पास एक बड़ी से अटैची ला रंकी रखा हुआ आ रहा था जिसको रोग कर पूश्ताच की गई पूश्ताच करने पर हरवड़ा गया और संध्यास्पत परिस्टी में दिखा जिसे रुकवा कर अटैची खोलवा कर चेक किया गया और नाम पता पूशा गया जो अपना नाम दिलीब कुमार दास पिता का तालिस बार निवासी संबलपूर उडिसा का बताया और अटैची खोल कर दिखाया जिसमें दस पैकेट में अलग अलग एक एक किलो बजन का गांजा अवयत मादक पदार्थ गांजा पाया गया जिसके बारे में पूश्ताच की गई जो अनूपूर किसी के पास ले जा रह पाया है नहीं बता पाया है कि तु यह अवय दूप से गांजा परिवाहन का मामला पाया गया है जिसे सिर्वान पूलिस सदिक्षक महोद है यह मतरिक पूलिस सदिक्षक महोद है HDOP से खलकों साब को यह घटना की संपूर जानकारी बता कर मामला NDPS Act के अंतरगर पाये जाने से आरोपी दिलीप कुमारदास के कबजे से पूरे 10 किलो गांजा को विधी अनुसार कारवाई करते हुए जब्त किया गया है आरोपी को आज दिनांग 25.9.2020 को गिरपतार कर पुलिस अगिरत्षा में लिया गया है और कल प्रता है इनका रिमांड माननी न्याले से अंसिल किया जाएगा तद परशाद अगरिम कारवाई जारी रहे है गांजा कीमत करीम 50.000 रुपए बताई जा रही है मारकेट पे 5.000 रुपए किलो बिता है ऐसा करके आरोपी नहीं बताया है ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बैल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्यवाद जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है पाने, इंक्रिडिबल मारिच पलेस राजगराना जे बताइब बैंक्वेट राजगराना जेवी बैंक्वेट्स बाइब, चैनल कम राजगराना है जे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब